आज की शेड़ो मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका फोन खो जाता है या अगर आपका फोन चोरी हो जाता है तो आप कैसे अपने चोरी हुए फोन को ऑनलाइन ब्लॉग कर सकते हैं आगकी यह वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखें, क्योंकि इस तरह की घटना किसी के साथ भी कभी भी हो सकता है, आपको यह information पता होनी चाहिए, कि आप अपने mobile को, आप अपने चोरी हुए mobile को कैसे online blog करवा सकती हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको दो काम जरूर करना होगा, नमबर वन, आपको उस sim को, जो चोरी हुए phone में लगा हुआ था, उस sim को आपको customer care के पास call करके बंद करवाना है, और उसी sim के number से आपको दूसरा sim खरीद लेना है, नमबर टू आपको करना क्या होगा, आपक में complain online भी कर सकते हैं, अगर आपको online, police में complain करना नहीं आता है, तो मुझी आप नीचे comment करके बता सकते हैं, मैं इस पर आपको video बना कर बता दूँगा, तो इतना करने के बाद आपको करना क्या है, मैं आपको अपने mobile के screen पर जाकर बता रहा हूँ, आप चाहे तो इसे computer से भी कर सकते हैं, जाता लोगों के पास mobile होता है, तो इसलिए मैं आपको mobile पर करके बताऊंगा, कि आप किस तरह से आप अपने चोरी हुए phone को block कर सकते हैं सबसे पहले आपको अपने mobile के किसी भी browser में आ जाना है, और वहां पर type करना है CEIR और सबसे पहले वाले website पे आपको click करना है, उसके बाद आप government के official website पे आ जाएंगे, जहां से आप अपने चोरी हुए phone को block कर सकते हैं तो यहां पे CEIR.GOV.IN पे आपको आजाना है, मैंने description में भी इसका link दे रखा है, आप वहां से भी direct click करके इस website पे आ सकते हैं उसके बाद आपको यहां पे block stalling या lost mobile पर click करना है, उसके बाद यहां पे आपको कुछ basic information देनी होगी ताकि आपका चोरी हुआ phone block हो सके तो सबसे पहले आपको यहां पे mobile number देना है, जो आपके चोरी हुए phone में लगा हुआ था, तो यहां पे mobile देना है, अगर आपके उस mobile में दो SIM थे, तो यहां पे आपको दूसरे SIM का भी number दे देना है, ठेक है, उसके बाद यहां पे आपको IMEI number देना है, अगर आपको आपक कि उस phone के डब्बे में भी लिखा हुआ मिल जाएगा ठीक है तो यहाँ पर आपको IMEI number इंटर करने के बाद आपको यहाँ पर यह सेलेक्ट करना है कि आपका वो phone कौन से brand का था सपोज मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूं कि वो phone samsung कर था तो यहाँ पर आपको samsung search कर लेना है तो मैंने यहाँ पर samsung search कर लिया है select कर लिया उसके बाद यहाँ पर आपको model number देना है वो model suppose मान लेते हैं कि वो galaxy था ठीक है galaxy s4 उसके बाद यहाँ पर आपको उसके बाद यहाँ पर आपको अपने उस invoice को upload भी करना होगा जब आपने phone को ख़रीता था तो जो रसीद आपको मिली थी उस रसीद को यहाँ पर आपको upload करना है उसके बाद यहाँ पर कुछ और information आपको देनी है आपका phone कहाँ पर चोरी हुआ था किस जगा पर चोरी हुआ था उसे आपको यहाँ पर लिख देना है किस time हुआ था किस date में हुआ था यह आपको यहाँ से select कर लेना है यहाँ से आपको लिख लेना है उसके बाद यहाँ पर आपके खुद का state यहाँ पर select करना है मैं आपको बता दू अभी यह service सिर्फ Delhi और महारास्ट में है लेकिन आने व कौन से area में आप रहते हैं उसके बाद यहाँ पर आपको police station select कर लेना है ठीक है यहाँ पर देख सकते हैं यह police station आ गया उसके बाद यहाँ पर आपने जो police complaint किया था तो आपको police complaint number भी मिला होगा वो police complaint number यहाँ पर आपको इंटर करना है और यहाँ पर आपको उस complaint को upload भी कर मैं आपको देखाता हूं कि के Complain Number किस तरह का होता है तो आप देख सकते हैं कि यह Complain Form है जो की Complain किया गया है Mobile Chori के लिए तो यहां पे आपको जो Complain Number Inter करना है वो इसे आपको इंर करना है ठीक है तो इस Complain Number को आपको उस Form में इंटर करना होगा और simply इस पर click करके आपको अपने phone से उस complaint form को यहाँ पर upload कर दिना है तो जैसे कि आप दिख सकते हैं तो मैंने यहाँ पर complaint form upload कर दिया है उसके बाद अगर आप चाहें तो यहाँ पर और भी complaint को add कर सकते हैं इस green वाली button पर आप click करके उसके बाद मैं नीचे यहाँ पर चला जाता हूँ यहाँ पर कुछ और चीज़े पुछी जा रही है यहाँ पर आपको honor का name देना है जो भी उस phone का honor था उसका यहाँ पर नाम देना है आप उस Student को अपलोड भी कर देंगे उसके बाद यहां पर आपको उस ID का number देना है इस प्रस्पोज मैंने यहां पर आधार 누भर दिया जाएगा उसके बाद यहां पर आपको खुदका mail ID देना है और यहां पर आपको वही नंबर देना है जो आपने ऊपर दिया था जो आपने सबसे ऊपर मॉयल नंबर दी थी वही यहां पर आपको नंबर देना है ठीक है मैं दिखा रहता हूं आपको कि आपने जो यहां पर इंटर किया था सबसे पहले में यही नंबर आपको नीचे इं पर क्लिक करने के बाद आपके उस नंबर पर आपको एक request ID मिल जाएगी और यहां पर भी आपको एक request ID मिल जाएगी उस request ID को आपको रख लेना है और उस request ID से आप यह पता कर सकते हैं कि आपका phone अभी block हुआ है या नहीं यह पता करने के लिए कि आपका phone अभी block हुआ है या simply आपको यहाँ पर click करना होगा इस check request status पर इस request status पर आपको click करने के पाद यहाँ पर request ID देना है जो आपको request ID उस वक्त मिली थी यहाँ पर request ID देने के पाद submit पर click करना है और आपको यहाँ पर पता चल जाएगा कि आपका phone अभी block हुआ है या नहीं suppose मान लेते हैं कि आपका चोरी हुआ phone वापस मिल जाता है तो उसे आप कैसे unblock कर सकते हैं इसके बारे में भी हम चाल लेते हैं simply आपको इस green वाले बटन पर click करना यहाँ पर लिखा हुआ है unblock phone mobile simply आपको इस पर click करना है click करने के बाद यहाँ पर आपको request id पूचे जाएगी जो request id आपको मिली थी उसे आपको save करके अच्छे से रख लेना है और request id आपको डालना है और आपको यहाँ पर वही number डालना है जो number आपने request करते समय दी थी थी котором तो वह number यहाँ पर आपको करना है कुछ यहाँ पर unblocking reason प्रेदन आपको लिखना होगा ठीक है उसके बाद यहां पर आपको यही नंबर फिर से वापस यहां पर दे देना है ताकि आपके उस नंबर पर OTP जाए और OTP जाने के बाद आपको यहां पर verify करना है उसके बाद submit पे click करना है आपका वो phone कुछी देर बाद unblock हो जाएगा करें इसे अपने दोस्तों के साथ जादस जादस शेयर करें इस information को जादस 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 लोगों तक पहुंचाएं अगर आपके मन में किसी भी तरह कोशन हो तो मुझे आप नीचे comment करके पूछ सकते हैं और इसी तरह के हमारे खास वीडियो को सबसे पहले देखने के पर जरू क्लिक कर दें तो मिलता हूं आपसे अगले वडियो में तब तक के लिए बाबाई टेख केर और गुडबाई